आये आये एक ऐसा दुरलब जानवर जो इंसानों के तरह दिखता है और बहुत ही ज़दा खतरनाक दिखने वाला एनिमल है आये आये दुरलब लेमूर की प्रजाती है जो मुख्य रूप से मेडागासकर का मूल निवासी है ये दुनिया के सबसे बड़े निसाचरी प्राणी है जिसके किरिंतक दात होते हैं जो हमेशा बढ़ते रहते हैं इनके पंजे में बीच के अंगली लंबी पतली कंकाल जैसी होती है ये जानवर खाना खाने के तरीकों के लिए जाने जाते हैं ये मुख्य रूप से वर्सा बनो ये प्रणपाती जंगलों में पाये जाते हैं अपने जीवन का अधिकान समय उचे पेड़ो के कैनोपी पर बिताते हैं इनका जीवनकाल 20-23 साल तक होता है इनकी साइज 2-3.5 फीट तक हो सकती है इनका रंग गहरा भूरा या काला होता है ये खाने में कीट, लारवा, बीज, फल, कवक खाते हैं ये जीव सर्वभच्छी होते हैं आये आये का सिकार, मनुस्य, सिकारी पच्छी, फोसा करते हैं इनकी सिर्फ एक परजाती पाये जाती है ये जीव बिलिप्थ होने के कागार पर हैं इनके बिलिप्थ होने का मुख कारण लोकल लोग इसको राचसी रूप देखकर डर जाते हैं और एविल समझ कर मार डालते हैं आये आये और कटफ़वा पूरी दुनिया के दो ऐसे जीव हैं जो एक सिकंड़ वे आठ बार तक पेड़ों पर टैप कर सकते हैं और पेड में छुपे हुए सिकार को बाहर निकालते हैं आये आये के हाथ की तीसरी अंगली 360 डिगरी तक घूम सकती है जिससे वे अपने सिकार को पकड़ सकते हैं इनके कानों के अंदर की लकीरे लेंस की तरह काम करती हैं अपने कान से लारवा के मुमेंट का पता लगाती हैं आये आये जीव गिलहरियों के तरह पैर के मुलिया बालो का रंग पूछ होता है बिल्लिक तरह सिर, आख, कान, नाक होता है लेकिन इनका दिमाग इनसे बड़ा होता है आये आये जमान होने पर आगे का हिस्सा चांदी जैसा हो जाता है सरीर मोटी फर से ढख जाता है आये आये जीव अपना अधिकान समय पेडों पर बिताते हैं और रात में ही खाने के लिए निकलते हैं दिन भर ये सोते रहते हैं आये आये जानवर पुरुस कुछ हद तक महिलाओं के साथ समाजिक हो सकते हैं लेकिन महिलाए आये आये अकेले ही रहना पसंद करती हैं ये जीव सुर्यास्त के समय सिकार करते हैं गिलारिक तरह पेडों पर चड़ते हैं महिला आय-ाय की परधानता पुर्तों पर होती है संभोग करते समय एक दूसरे के लिए बंद रहते हैं संभोग एक गंटे तक हो सकता है लोगों का मानना है कि आय-ाय अपसकुन होते हैं आय-ाय जी सोर अपनी बड़ी अंगली दिखाते हैं समझो उसकी मिर्त्यू निश्चित है इससे बचने के लिए आय-ाय को देखते ही लोग मार देते हैं और उन्हें लटका देते हैं ताकि बुरी आत्माओं को भगाया जा सके आय-ाय उन्हे सो तैटिसम बिलिप्त हो गया था उन्हे सो स्तावा में इसे फिर से खोजा गया एक अनुमान के अनुसार आय-ाय की कुलजन संख्या एक हजार से दस हजार के बीच होती है दिखने में ये खतरनाग जीओ की संख्या लगातार घट रही है इसकी मुख्य वज़ा सारी करण से उनके आवास को नुक्सान पहुचाना है आय-ाय जीओ को राच्चिसी दूत माना जाता है वैसे आपने इस जीओ को पहले से देखा या सुना है या नहीं कमेंट करो, वीडियो लाइक करो, चैनल सब्स्राइब करो, थैंक्स फ़र वाचिंग